हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बहुत ही प्यारा सा सिंगल कलर का डिज़ाइन बनाना बताऊंगी, जिसको बनाने के लिए सिक्स के मल्टीपल में फंदे लेंगे और टू फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे। छः से गुणा करके इसमें फंदे लेने हैं, दो फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं।
ये डिज़ाइन देखिए, बॉर्डर बनाने के बाद आप फंदे बढ़ा लीजिए, उसके बाद ये डिज़ाइन डालना है। तो राइट साइड से सीधा तरफ से ये डिज़ाइन शुरू होगा। डिज़ाइन की फर्स्ट रो राइट साइड देखिए क्या करना है, पहले तीन फंदों को सीधा बुनेंगे। पहला फंदा स्लिप किए, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, तीन फंदे <coughs> तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। देखिए एक फंदा छोड़ के यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन कंप्लीट हुआ, फिर यही रिपीट करना, तीन सीधे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। ऐसे ही पूरी रो बुनकर कंप्लीट करनी है राइट साइड से। फिर एक लास्ट में एक फंदा स्लिप किए, लास्ट में एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब आ जाइए रो टू रॉन्ग साइड की रो, पहला फंदा स्लिप करेंगे। देखिए स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और फिर तीन फंदे सीधे, one two three, row two है रॉन्ग साइड की रो, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, रो टू है रॉन्ग साइड की रो, बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे। देखिए स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और बुने हुए फंदे को उल्टा फंदा बुनेंगे। तो ऐसे ही रॉन्ग साइड की रो रो टू बुनकर कंप्लीट करनी है दूसरी सिलाई। अब आ जाइए थर्ड रो राइट साइड, ध्यान दीजिए क्या करना है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, पहला फंदा स्लिप कीजिए या तो बुनिए, फिर देखिए ऊन आगे करेंगे और तीन फंदों को बुनेंगे उल्टा, ये जो है तो तीनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टा बुनेंगे, ऊन पीछे करेंगे। ये देखिए स्लिप किया हुआ जो फंदा था, दोनों तरफ से स्लिप किया था, इस फंदे को सीधा फंदा बुनेंगे, इस फंदे को ऐसे सीधा फंदा बना लेंगे, फिर ऊन आगे करेंगे और फिर देखिए फिर फंदा उल्टा बुनेंगे, तीन फंदे जो सीधे बुने गए थे तो तीसरी सिलाई में इन तीन फंदों को उल्टा बना लेंगे, फिर ऊन पीछे करेंगे, फिर देखिए स्लिप किया हुआ फंदा जो था इसको सीधा फंदा बना लेंगे। देखिए दो डिजाइन कंप्लीट हो गया इस तरह से, दो डिजाइन। फिर यही रिपीट करना है, ऊन आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, ऊन पीछे करेंगे। ये जो स्लिप किया हुआ फंदा था, दोनों तरफ से स्लिप किया गया था, इस फंदे को सीधा फंदा बुन लेंगे। थर्ड रो ऐसे ही बुनकर कंप्लीट करना है, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, ऊन पीछे करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा जो था इसको ऐसे सीधा फंदा बना लेंगे। देखिए ऐसे ही पूरी रो बुनकर कंप्लीट करनी है थर्ड रो। अब देखिए फोर्थ रो रॉन्ग साइड की रो है, फोर्थ रो पूरी सिलाई उल्टा बुनकर कंप्लीट करनी है।
चौथी सिलाई है उल्टा साइड, पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट करनी है। पूरी रो ऐसे बुनेंगे। अब देखिए फिफ्थ रो में क्या करना है, design नहीं रहेगा, थोड़ा सा किनारे पर चेंजिंग करना है। तो देखिए इसको कैसे बुनेंगे फिफ्थ रो में। तो चार सिलाइयों के design है, लेकिन पांचवी सिलाई से थोड़ा सा मतलब चेंज करना है। तो देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, ये जो तीन फंदे सीधे बुने गए थे तो इसके बीच का जो फंदा है इसको स्लिप करना है। पहला फंदा स्लिप के ये फंदा सीधा बुने, ये बीच वाला फंदा स्लिप करना है। फिर देखिए इन तीन फंदों को बुनेंगे, ये स्लिप किया हुआ फंदा था और इसके अगल बगल फंदे तीनों को सीधा बुनेंगे। मतलब जो सीधे फंदे बुने गए थे तीन फंदे, उसमें से बीच वाला फंदा स्लिप करेंगे। पहला फंदा स्लिप किए, पहला फंदा स्लिप किए, उसके बाद एक फंदा सीधा बुने। अब एक फंदे को स्लिप करेंगे, एक फंदा स्लिप कर लिए, फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए बीच वाला फंदा था सीधे के, इसको स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे बुनेंगे, वन टू थ्री, तीन फंदे बुनेंगे। फिर देखिए बीच वाला फंदा था, बीच वाला फंदा था जो सीधा फंदा बुना गया था, इसको स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे बुनेंगे। ऐसे ही फिफ्थ रो बुनकर कंप्लीट करनी है। तीन फंदे बुनेंगे, ये बीच वाला जो फंदा था इसको स्लिप करेंगे, फिर थ्री फंदे, वन टू थ्री, तीन फंदे बुनेंगे, फिर इसको स्लिप करेंगे। ऐसे ही बुनकर कंप्लीट करनी है फिफ्थ रो। फिर देखिए तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे बना लेंगे। अब आ जाइए रॉन्ग साइड की रो, बुने हुए फंदे को उल्टा फंदा बुनेंगे, ऐसे स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे। फिर छठी सिलाई है, बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे, ऐसे स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे। फिर बुने हुए फंदे को उल्टा वन टू थ्री फंदे बुनेंगे, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे। ऐसे ही सिक्स रो बुनकर कंप्लीट करनी है रो आ, रो टू की तरह। अब सेवंथ रो देखिए क्या करना, पहला फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आगे करेंगे, इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे, ऊन पीछे करेंगे। स्लिप किया हुआ जो फंदा था इसको सीधा फंदा बना लेंगे, इसको सीधा फंदा देखिए बना लेंगे इसको, फिर ऊन आगे करेंगे। ये तीन फंदे जो सीधे थे इन तीन फंदों को उल्टा बुनना, वन टू थ्री, तीन फंदों को उल्टा बुनना, ऊन पीछे करेंगे। अब देखिए स्लिप किया हुआ जो फंदा था इस फंदे को स्लिप करेंगे, सॉरी इसको सीधा बुनेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा सीधा बना लेंगे, फिर ऊन आगे करेंगे। फिर देखिए फिर तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, सीधे वाले फंदे हैं, सीधे वाले फंदे देखिए सातवीं सिलाई में भी ऐसे उल्टे बुने जाएंगे और रो थर्ड में भी। और देखिए फंदा जो स्लिप किया गया था इसको सीधा बुन लेंगे ऊन पीछे करके। ऐसे ही सेवन्थ रो बुनकर कंप्लीट करनी है। अब आ जाइए एट्थ रो पे, रॉन्ग साइड की रो है, आठवीं सिलाई उल्टा सिलाई, उल्टा साइड है तो पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करना है। पूरी रो पूरे फंदों को ऐसे उल्टा बुनकर कंप्लीट करनी है। यही आठ सिलाइयाँ आपको बार बार से रिपीट करनी है। तो बहुत प्यारा सा डिज़ाइन बन के तैयार होता है। तो अभी ऊपर बना के मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कितना खूबसूरत सा ये डिज़ाइन बनेगा। तो देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन इस तरह से बन के तैयार हो गया। कितना खूबसूरत सा ये डिज़ाइन है, देखिए डिब्बी की तरह ऐसे बना हुआ है। बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन है। तो आप लोग ज़रूर इसको बना के ट्राई कीजिएगा। जेंट्स के sweater में बहुत ही ये प्यारा सा ये डिज़ाइन लगेगा। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए।